हेई गाइस वल्मकम बैक मैं हूँ आपका टेक्निकल दोस्त अंश और आज में लेकिया हम आपके पास होंडा का सबसे ट्रेंडिंग मॉडल जो है होंडा एक्टिव बात करेंगे इसके प्राइस की फिर हम जाएंगे कुछ कॉलर्स और कुछ प्रोस फिर कुछ पॉन्स और दूसरा है वह स्टैंडर्ड अलॉइ विद भी सो टेक्नोलोज इंजन और प्राइस इस शीजिटावन जिसका प्राइस है और यह सब एक शोरूम प्राइस है मॉंबई के तो गई जैसे कि आपने राइट साइट में देख सकते हैं कि प्राइस प्राइस रिखे हैं जैसे कि बैंगलो और हाइदरबाद चंडियों और मुंबई इन चारों का प्राइस अलग-अलग काफी है इतना इसके लिए क्योंकि स्टेट वाइस आर्टियों और इंशॉर्स अलग-अलग हो सकता है तो वाइस यह तो बात थी इसकी कुछ प्राइस की और कुछ वेरियंट की तो जो कंपनी के दोरा नया निकाला गया है वह है मैक क्रस्ट मेटैलिक तो अब यह तो थे इसके कुछ कलर्स अब हम जाते हैं इसकी कुछ प्रोज और कुछ कोंस की तरफ तो इसका फिर्स प्रो है एलोई वील स्मूथ रिफ प्रिफाइंजन गोड्राइड क्वालिटी कंटे इसका प्राइस काफी जादा है और जो पावर उतना जादा नहीं जतना चाहिए और बेसिक इस्ट्रमेंटिशन में काफी कड़ बढ़ है तो अब हम बात करते हैं कुछ नहीं की इसमें नया क्या है जैसे क्या विच्छ में देख सकते हैं इसके नीचे यहां पे दो फिस्ट्रम यह हैलाइट अपने आप राट को स्टार्ट हो जाती है और यह काफी अच्छ का लुक काफी बढ़ी आता है जैसका आप बहुत देख सकते हैं और यहिंदेंस के लिग देख सकते हैं इसमें अप्राइड़ मल जाए कि आपके कैसी लगती है तो यह इसके बिच को टेकनोलोजी का इंजन मिला गया है तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो प्लीज सब्सक्राइब और लाइक जरू करें और अगर आपको कंफ्यूजन है कोई एक्टिवा या फिर कुछ किसी उसमें आप कौनसी कहिना चाहते तो आप मुझे एक इमेल लिख सकते है तो मैं आपसे पर्सेली बात करूगा कि आपको कौनसी लनीच चाहिए मैं आपको अच्छी से आच्छी सायशन दूँगा और आपकी हयल्प करोंगे कि आपको कौनसी लनीच चाहिए थैंक।